ये प्रोटीन हेयर मास्क लगा लिया तो पतले बाल भी इतने मोटे घने और लंबे हो जाएँगे कि कटवाने पड़ेंगे। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल आयुर्वेद के हेल्थ एंड ब्यूटी सीक्रेट में। गाइज, आज के इस वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ एक बहुत ही बेहतरीन सा प्रोटीन हेयर मास्क, जो कि आपके झड़ते टूटते पतले कमज़ोर बालों को बहुत ही मोटा घना लंबा और मजबूत बना देगा। अगर आपकी हेयर ग्रोथ नहीं हो रही तो बहुत तेज़ी से आपकी हेयर ग्रोथ को ये प्रमोट करेगा, बालों को स्वस्थ चमकदार बनाएगा, स्मूथ बनाएगा। बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है गाइस, तो मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और इस तरह की हेल्पफुल वीडियो को तो लाइक करना बनता है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें और ऑल ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें ताकि आपको हमारे सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन हमेशा मिलती रहे। इसके अलावा आपका कोई भी क्वेश्चन है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। सो गाइस, चलिए जान लेते हैं इस, इस हेयर मास्क को हमें कैसे बनाना है। तो इसके लिए गाइस मैंने यहाँ पर एक खाली डिस्पोजल ग्लास लिया है, तो आप कुछ भी ले सकते हो, कोई भी कटोरी ले सकते हो, बाउल ले सकते हो। तो उसमें मैं ले रही हूँ मेथी दाना, दो चम्मच मेथी दाना मैं यहाँ पर ले रही हूँ। मेथी में प्रोटीन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, साथ साथ ही साथ मेथी में कार्बोहाइड्रेट, जिंक, फास्फोरस और सोडियम, पोटेशियम जैसे तत्व पाए जाते हैं। जिंक, फास्फोरस, प्रोटीन ये सारे तत्व हमारे बालों को स्वस्थ मजबूत बनाते हैं। इन तत्वों की कमी से हमारे बाल झड़ने लगते हैं और जब बाल जब झड़ जाते हैं तो उनके रूट धीरे धीरे नष्ट हो जाते हैं, तो वह दोबारा बाल उगते नहीं हैं। तो ये उन झड़े हुए बालों को भी दोबारा से उगाने में मदद करता है। साथ ही इसमें vitamin B six, folate, thiamine और नियासिन जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं। मेथी हमारे बालों को सॉफ्ट और सिल्की बनाने में भी मदद करता है। हेयर ग्रोथ को भी ये तेज़ी से प्रमोट करता है। अगर आपके बाल छोटे हैं, आप अपने बालों को लंबा करना चाहते हैं तो आप
तो आप इस प्रोटीन हेयर मास्क का ज़रूर इस्तेमाल करिएगा।
हेयर पैक ज़रूर अपने बालों में लगाएं। मेथी बहुत फ़ायदेमंद होती है छोटे बालों को जल्दी से लंबा, घना और मजबूत बनाने में। नेक्स्ट चीज़ गाइस, मैंने यहाँ पर लिया है Black onion seed, जिसे मंगरेल कहा जाता है, इसे इसे kalonji भी कहा जाता है। ये हमारे पतले बालों को घना करने में मदद करती है। अगर आपके बाल घने नहीं हैं तो ये आपके पतले बालों को घना करेगी, बहुत जल्दी से आपके झड़े बालों को दोबारा से उगाने में मदद करती है kalonji. साथ ही आपकी हेयर ग्रोथ को भी तेज़ी से प्रमोट करती है। इसमें भी जिंक और फास्फोरस, पोटेशियम जैसे तत्व पाए जाते हैं। ये हमारे कमज़ोर बालों को मजबूत बनाने का काम करती है।
ये
तो दो चम्मच की ही मात्रा में मैंने यहाँ पर Black onion seed यानी कि kalonji लिया है। उसके बाद मैंने इसमें ज़रूरत के अनुसार पानी डाल दिया है। पानी डालकर मैं इसको रात भर के लिए सोक कर दूंगी ताकि अच्छे से फूल जाए। उसके बाद हम इसका हेयर मास्क बनाएंगे। और गाइज, अगर आप इसको फिल्टर्ड वाटर में सोक करते हो तो ये हेयर फॉल के लिए बहुत ही बेनिफिशियल हो जाता है। इसकी जो बेनिफिट है वो डबल हो जाते हैं, क्योंकि अगर आपका हेयर फॉल बहुत तेज़ी से हो रहा है तो आप इसको फिल्टर्ड वाटर में सॉक करिए, इसका हेयर पैक बनाइए, बहुत जल्दी से आपके हेयर फॉल कंट्रोल हो जाएंगे। क्योंकि नॉर्मल वाटर जो होता है उसका पीएच लेवल कई बार हाई हो जाता है, जिसके कारण हमारे हेयर फॉल होने लगते हैं। तो ये उसको बहुत जल्दी से कंट्रोल करता है। और अगर आप इसमें पानी ज़्यादा डाल देते हैं तो उस पानी को आपको बिल्कुल भी फेंकना नहीं है।
उसे आप as a hair toner use कर सकते हैं या फिर उसमें शैम्पू डालकर उसको अपने बालों को धुल सकते हैं। और गाइज़ आप देख सकते हो मेथी दाना हमारा बिल्कुल अच्छे से फूल चुका है। तो अब हम इसको पीस कर इसका हेयर मास्क बनाएंगे। तो जिसमें हमने पानी डाला है उसी पानी का हम इसको पीसने के लिए इस्तेमाल करेंगे। बाहर से कोई भी पानी इसमें हम नहीं डालने वाले हैं। इसका जो बेनिफिट है वो थोड़ा कम हो जाता है, इसीलिए जिस पानी में हमने इसको भिगोया है इसको पीसने के लिए हम उसी पानी का इस्तेमाल करेंगे। तो इसको हम छान कर एक अलग बाउल में रख लेते हैं। तो फ्रेंड इसको मैंने अच्छे से छान लिया है और अगर आपने पानी ज़्यादा डाल दिया है तो उसको आपको यूज़ करना है, बिल्कुल फेंकना नहीं है। तो मैंने इसको छान लिया है एक अलग बाउल में। अब मैं इसको पीस कर इसका बिल्कुल स्मूथ पेस्ट तैयार कर लूँगी। तो गाइज़ अगर आप इसको मिक्सी में पीसते हो तो बहुत ही अच्छा स्मूथ पेस्ट बन जाता है, लेकिन अगर आप इसको मिक्सी में नहीं पीसते हो, आप इसको सिलबट्टे पर पीसते हो या कैसे भी पीसते हो, तो आप इसको थोड़ा बिल्कुल स्मूथली पेस्ट आप इसको बनाएं ताकि ये बालों में फंसे ना, क्योंकि जो kalonji होता है वो बालों में फंस जाता है। तो अगर आप इसको स्मूथ पेस्ट बनाते हो तो इसके फंसने के जो चांसेस वो काफ़ी कम हो जाते हैं।
सो गाइस मैंने इसको पीस लिया है, पर इसको और भी ज़्यादा स्मूथ करना है, इसमें और भी चीज़ें मैं ऐड करूँगी।
तो पैक हमारा थोड़ा थिक है तो और भी चीज़ें ऐड करेंगे जिससे इसकी गुडनेस भी बढ़ेगी और इसकी कंसिस्टेंसी भी थोड़ी पतली हो जाएगी।
तो इसको मैं छील लूँगी।
तो इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है ताज़ा एलोवेरा लीफ। अगर आपके पास ताज़ा एलोवेरा नहीं है तो आप मार्केट वाला एलोवेरा जेल यहाँ पर डाल सकते हो। तो एक लीफ मैंने लिया है, इसको छील कर इसका सारा जेल मैं ले लूँगी। तो यहाँ पर हमें दो से तीन चम्मच ताज़ा एलोवेरा जेल डाल देना है इसमें। इससे इसकी कंसिस्टेंसी भी जो है वो थोड़ी पतली हो जाएगी और इसकी गुडनेस भी बढ़ जाएगी। एलोवेरा जेल जो होता है हमारे बालों को सिल्की स्मूथ बनाने में मदद करता है। kalonji हेयर पैक लगाने से हमारे बाल थोड़े ड्राई होते हैं, तो इसलिए हम इसमें इसीलिए हम इसमें एलोवेरा जेल डालेंगे जिससे ये जो हेयर मास्क है हमारे बालों को ड्राई ना करे, बल्कि ये हमारे बालों को स्मूथ और सिल्की बनाए। तो यहाँ पर आपको तीन से चार चम्मच ताज़ा एलोवेरा जेल ले लेना। अगर आपके बाल छोटे हैं तो दो चम्मच एलोवेरा जेल भी आप यहाँ पर ले सकते हो। तो मैंने एलोवेरा जेल निकाल लिया है गाइस। तो ये एलोवेरा जेल मैं इसमें डाल दूंगी। तो मैंने दो से तीन चम्मच यहाँ पर एलोवेरा जेल ले लिया है। अगर आपके पास फ्रेश एलोवेरा जेल नहीं है तो आप मार्केट वाला भी ले सकते हो, और ज़्यादा लंबे घने बाल हैं आपके तो आप एलोवेरा की क्वांटिटी थोड़ी बढ़ा सकते हो। तो एलोवेरा जेल मैंने इसमें ऐड कर दिया। नेक्स्ट चीज़ गाइस मैं इसमें ऐड करूँगी कर्ड यानी कि दही। दही में विटामिन सी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। विटामिन सी हमारे बालों का झड़ना रोकता है, साथ ही दही हमारे बालों को असमय सफ़ेद होने से रोकता है। साथ ही दही में भी प्रोटीन पाया जाता है, तो इसमें प्रोटीन ऑलरेडी मेथी और kalonji दोनों में प्रोटीन होता है। दही डालने से इसमें प्रोटीन की जो क्वांटिटी और भी ज़्यादा बढ़ जाती है, जिससे हमारे बाल और भी ज़्यादा स्वस्थ, मजबूत और चमकदार होते हैं। साथ ही हेयर ग्रोथ भी तेज़ी से प्रमोट होती है। साथ ही दही डालने से हमारे बाल सिल्की भी होंगे। तो दो चम्मच मैंने यहाँ पर दही डाल दिया है।
दही भी हमारे पतले बालों को मोटा घना बनाने में मदद करता है। तो इसको हम फिर से एक बार मिक्सी में पीस लेंगे अच्छे से, ताकि इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो भी अच्छी हो जाए और ये बिल्कुल स्मूथ पेस्ट इसका बनकर तैयार हो जाए। तो मैं पीसने के बाद आपको दिखाती हूँ। सो गाइस, आप देख सकते हो बिल्कुल स्मूथ पेस्ट हमारा बनकर तैयार हो गया है और इसमें जो पार्टिकल्स हैं वो बहुत ही कम दिखाई दे रहे हैं। तो अगर आप चाहें तो इसको छान भी सकते हो किसी छन्नी की हेल्प से, जिससे इसमें जो भी खड़े पार्टिकल्स हैं वह निकल जाएँ। तो मैं इसको एक अलग बॉल में कलेक्ट कर ले रही हूँ। तो बिल्कुल ही स्मूथ पेस्ट इसका बना हुआ है। तो इस तरह से आपको स्मूथ पेस्ट बनाना है। सो गाइस, इसको आप ऑयल लगे हुए बालों पर भी लगा सकते हो, इससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं नहीं होगी। आपकी स्कैल्प क्लीन होनी चाहिए, आपके बाल क्लीन होने चाहिए और थोड़ा बहुत अगर आपके बालों में ऑयल लगा है तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हो। तो इसकी गुडनेस को और ज़्यादा इन्हेंस करने के लिए मैं यहाँ पर डाल रही हूँ कैस्टर ऑयल। मैं यहाँ पर कोल्ड प्रेस्ड कैस्टर ऑयल डाल रही हूँ। आप कोई भी कैस्टर ऑयल डाल सकते हो। झड़े बालों को दोबारा सुखाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। अगर आपके अगर आपके पास कैस्टर ऑयल नहीं तो आप यहाँ पर दो चम्मच कोकोनट ऑयल भी डाल सकते हो। तो मैं यहाँ पर कैस्टर ऑयल डाल रही हूँ क्योंकि हमें बालों को अपने थिक करना है, तो बालों की थिकनेस के लिए कैस्टर ऑयल बहुत फ़ायदेमंद होता है। साथ ही झड़ झड़ते बालों को भी रोकता है, झड़े बालों को दोबारा से उगाता है, हेयर ग्रोथ को भी प्रमोट करता है। तो एक चम्मच मैं यहाँ पर कैस्टर ऑयल यानी कि अरंडी का तेल डाल दूँगी। उसके बाद सारी चीज़ों को हमें यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेना है। और फ्रेंड, अगर आपके पास कैस्टर ऑयल और एलोवेरा जेल दोनों नहीं है तो आप यहाँ पर सिर्फ दो चम्मच कोकोनट ऑयल भी डाल सकते हो। ऑयल डालना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जो Kalonji होता है वो हेयर वो हमारे बालों को थोड़ा ड्राई करता है, इसलिए आप यहाँ पर ऑयल ज़रूर डालें। बहुत ज़्यादा चीज़ें हमें इसमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं है और ये हमारा हेयर मास्क बनकर रेडी हो गया है। सो गाइज, इस हेयर मास्क की सबसे बड़ी खासियत ये है कि आप इसको एक हफ्ते के लिए इकट्ठा बनाकर भी रख सकते हैं, लेकिन इसको आपको फ्रिज में स्टोर करना है। इसे आप बनाकर किसी एयर टाइट कंटेनर में फ्रिज में रख दीजिए। आपका फ्रिज पूरे दिन चलना चाहिए। इससे आप इसको एक हफ्ते के लिए स्टोर कर सकते हो, ये ख़राब नहीं होगा। क्योंकि कुछ लोगों के पास समय नहीं होता है हेयर मास्क बनाने का, तो ऐसे में आप एक हफ्ते के लिए इसको इकट्ठा बनाकर फ्रिज में स्टोर कर सकते हो। सो गाइस, चलिए जान लेते हैं इसके बेनिफिट क्या हैं। तो गाइस, ये हमारे हेयर ग्रोथ को तेज़ी से प्रमोट करता है। अगर आपके बाल बहुत छोटे, आप अपने बालों को तेज़ी से बढ़ाना चाहते हो, लंबा घना मोटा बनाना चाहते हो, तो बालों को आपके तेज़ी से बढ़ाएगा, आपके झड़े बालों को दोबारा से उगाएगा, बालों को चमकदार बनाएगा, मजबूत बनाएगा, बालों को सिल्की बनाएगा और आपके बालों की थिकनेस को इम्प्रूव करेगा। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा पतले हैं, कमज़ोर हैं, बीच से टूट जाते हैं, तो ये आपके बालों को पूरी तरह से पोषण देता है, जिससे बाल मोटे हो जाते हैं, बाल स्वस्थ हो जाते हैं, जिससे बालों के झड़ने टूटने की प्रॉब्लम भी दूर होती है। अगर आपको बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा है, आपके सर पे पैचेस पड़ते जा रहे हैं, तो भी आप इस हेयर मास्क का ज़रूर इस्तेमाल करें। इसके रेगुलर इस्तेमाल से आपके झड़े बाल दोबारा से उगने लगेंगे।
तो हेयर फॉल को कंट्रोल करने में बहुत बहुत बेहतरीन है और हेयर ग्रोथ को भी ये तेज़ी से प्रमोट करता है। हफ्ते में दो से तीन बार आप इसका इस्तेमाल करना है। इससे आप देखेंगे आपके बाल बहुत जल्दी से बढ़ने लगेंगे। जितना ज़्यादा आप इसका इस्तेमाल करेंगे उतना ज़्यादा आप उतना ज़्यादा आपके बालों के ग्रोथ में ये फ़ायदा करेगा और भी चीज़ों के लिए और आपके बालों से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स है उसको जल्दी से दूर करेगा। तो चलिए जान लेते हैं इसको कैसे अप्लाई करना है। तो फ्रेंड इसको मांग कर करके अच्छे से अपने स्कैल्प में लगाना है। आपको सबसे पहले अपने बालों को टैंगल फ्री कर लेना है, उसके बाद मांग कर करके अपने स्कैल्प में इसको अच्छे से अप्लाई कर लेना है, जिससे आपका जो पूरा स्कैल्प अच्छे से कवर हो जाना चाहिए। अगर मास्क बच जाता है तो आप इसको अपने हेयर लेंथ पर भी अच्छे से अप्लाई कर लीजिए। और आपके मत्थे पर जो अक्सर छोटे छोटे बेबी हेयर होते हैं वहाँ पर भी आप इसको अच्छे से अप्लाई करिए, ताकि वहाँ के भी जो बाल हैं वो भी जल्दी से ग्रो करें। तो ये हेयर मास्क मैंने इस तरह से अप्लाई कर लिया है, जो बच गया है उसको मैं स्टोर कर दूँगी फ्रिज में, और जब दोबारा से भी हम इसको लगा सकते हैं। तो इसको ठंडा नहीं लगाना है, जब भी आप दोबारा इसको अप्लाई करें इसको निकाल कर रख दें, जब ये रूम टेम्परेचर पर आ जाए तब आप इसको अप्लाई करें।
इसे लगाकर एक घंटे के लिए अपने बालों में रखें। अगर आप एक घंटे के लिए नहीं रख सकते तो कम से कम 30 मिनट से 40 मिनट तक आप इसको अपने बालों में लगाकर ज़रूर रखें। उसके बाद आपको शैम्पू कर लेना है। आप चाहें तो सादे पानी से भी इसको धुल सकते हैं। और फ्रेंड, अगर इसके पार्टिकल्स आपके बालों में फंस जाते हैं तो आप इसको ज़बरदस्ती निकालने की कोशिश ना करें, क्योंकि धुलने के बाद जब आपके बाल सूख जाते हैं तो धीरे धीरे इसके जो भी पार्टिकल्स आपके बालों में फंसे होते हैं वह अपने आप ही झड़ जाते हैं। अगर आप इसको ज़बरदस्ती निकालने की कोशिश करेंगी तो आपको हेयर फॉल भी हो सकता है, इसलिए आप इसको नॉर्मली ऐसे ही छोड़ दें और सूखने के बाद ये धीरे धीरे अपने आप निकल जाएगा। हफ्ते में दो से तीन बार आप इसका इस्तेमाल करें, आप देखेंगे आपके पतले, कमज़ोर, झड़ते टूटते बाल कितने ज़्यादा लंबे, घने, मोटे और मजबूत। अगर आप अपने बालों को जल्दी से लंबा घना करना चाहते हैं तो कम से कम दो से तीन महीने तक आप इस हेयर मास्क का जरूर इस्तेमाल करें।
हो जाते हैं।
आपके बालों की सारी प्रॉब्लम को ये दूर करता है। सो गाइस, ये थी हमारी आज की यूजफुल वीडियो। वीडियो जरा भी पसंद लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर।
क्योंकि मैं अपने चैनल पर हेयर ग्रोथ से रिलेटेड ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस लेकर आती रहती हूँ, तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे। साथ ही में आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, तो वहाँ पर आपको ऑल ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है ताकि आपको हमारे सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन हमेशा मिलती रहे। इसके अलावा वीडियो से रिलेटेड अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम उसको ज़रूर रिप्लाई करेंगे। सो गाइस, वीडियो को फ्रेंड फैमिली के साथ शेयर भी कर सकते हैं। अगर आपके घर में किसी को भी हेयर फॉल हो रहा है तो आप उसके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें ताकि उसे भी बेनिफिट मिले। और अगर आप मेरी रेमडीज यूज़ करते हैं तो प्लीज़ हमें फीडबैक ज़रूर बताइएगा। और अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं किया तो प्लीज़ फटाफट से वीडियो को लाइक कर दे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, take care, bye bye.